एक बड़े कार्गो ship को Anchor करने के लिए आपको एक प्रोफेशनल अप्रोच की ज़रूरत होती है और सही तरीका ना जानने पर आप और आपका Anchor गलत जगह पर जा सकते हैं। वैसे तो प्रोपेलर और इंजन ही हैं जो आपके ship को बिना किसी मुश्किल के सेल करने में मदद करते हैं, पर ऐसे कई मौके होते हैं जब एक ship को समंदर में सेल ना करके और सिर्फ समंदर में ठहर कर इंतजार करना होता है। ऐसे मौके पर जब इंजन बंद होते हैं तब Anchor ही है जो आपके जहाज को थाम कर लहरों के साथ बहने से रोकता है। अगर आप कभी किसी ship पर नहीं गए हैं या आपने कभी ship anchor के बारे में नहीं पढ़ा है तो ship anchor का नाम सुनते ही आपके मन में जो पहली तस्वीर आएगी वो एक ट्रेडिशनल Anchor की होगी। हालांकि आजकल बड़े बड़े कार्गो शिप्स पर एक स्टॉकलेस बावर Anchor का प्रयोग होता है। एक स्टॉकलेस बावर Anchor में जो पार्ट्स होते हैं वो कुछ इस तरह से हैं। शैंक। शैंक Anchor का वह तना है जिस दिशा में Anchor को स्थापित करने या दफनाने के लिए खींचा जाता है। क्राउन आधुनिक Anchor के विभिन्न हिस्सों को जोड़ता है। क्राउन यूनिट को शैंक पर लगाया जाता है ताकि वह 45 डिग्री के एंगल से दोनों तरफ झूल सके। फ्लूक्स लंबे और भारी होते हैं जिनके कंधों को उनके बेस पर फिट किया जाता है ताकि वो सी बेड में धंस सकें। Anchor windlass. Anchor windlass एक डेक मशीनरी है जो Anchor चेन को गिराने और उठाने में मदद करती है। विंडलस जिप्सी हेड और उस पर रखी Anchor चेन को चलाता है। हॉस पाइप जो चेन को Anchor तक ले जाती है और Anchor खुद भी इसे सिरे पर लगाए जाते हैं। हॉस पाइप में पानी स्प्रे करने के लिए होल्स भी होते हैं जो Anchor और चेन पर लगी कीचड़ और मिट्टी को साफ करने में मदद करते हैं। अगर किसी वजह से इस प्रक्रिया से Anchor वॉशिंग संभव ना हो तो एक पोर्टेबल पाइप के माध्यम से भी Anchor को धोया जा सकता है। Anchor चेन एक स्पर्लिंग पाइप के माध्यम से चेन लॉकर से निकलकर जिप्सी ड्रम तक जाती है। चेन लॉकर मूरिंग डेक के नीचे स्थित एक कमरा होता है जिसमें Anchor चेन को रखा जाता है। डॉक क्लच लीवर मोटर से जिप्सी ड्रम को कनेक्ट या डिस्कनेक्ट करने या Anchor को उठाने और गिराने में विंडलस की मदद करता है। ऑपरेटिंग व्हील के साथ ही एक ब्रेक असेंबली भी होती है जो Anchor चेन की लोवरिंग का नियंत्रण करने के काम आती है। चेन स्टॉपर या केबल स्टॉपर चेन को सिक्योर करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। इससे Anchor को उठाने के बाद वापस तय पोजीशन में लाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। राइडिंग पॉवल यानी कि जिप्सी व्हील का अगला हिस्सा चेन को हॉस पाइप तक लाने का काम करता है। आजकल के आधुनिक ship में पाए जाने वाले विंडलस डायरेक्टली किसी इलेक्ट्रिक मोटर या प्रेशराइज्ड हाइड्रोलिक ऑयल की मदद से चलाए जाते हैं, इसलिए इनमें एक इलेक्ट्रिक या हाइड्रोलिक मोटर भी लगी होती है।
Anchoring operation. एक Anchor को दो तरीकों से उतारा जा सकता है। पहला, विंडलेस शक्ति का उपयोग करके, जिसे वॉक बैक भी कहा जाता है, या फिर दूसरा, ग्रेविटी का यूज करके, जिसे लेट गो मेथड भी कहा जाता है। Anchoring की walk back method highly recommended है और इसका इस्तेमाल ज़्यादातर एक लाख ग्रॉस टनेज से ऊपर के जहाज़ों पर किया जाता है। केबल को एक निश्चित गति से विंडलेस का उपयोग करके उतारा जाता है और Anchoring की स्थिति के करीब पहुंचने पर ship की जमीन पर गति को धीरे धीरे शून्य तक लाया जाता है और Anchor को पानी में उतारा जाता है। यह विधि आमतौर पर लेट गो विधि की तुलना में लंबी अवधि की होती है, हालांकि यह ship मास्टर को विंडलेस पर केबल के इस्तेमाल और वजन पर बेहतर नियंत्रण प्रदान करती है। लेट गो मेथड का इस्तेमाल कई सारे वेसल्स में किया जाता है, जिसमें छोटे क्राफ्ट्स, प्लेजर यार्ट्स से लेकर बड़े कार्गो शिप्स तक शामिल हैं, जिनका वजन एक लाख ग्रॉस टन से कम होता है। इस मेथड का उपयोग काफ़ी सिंपल है, यानी कि Anchor को हॉस पाइप से अपने ही भार से बिना नियंत्रण के स्लिप होने दिया जाता है। केबल के ऊपर पूरा भार, विंडलेस की ब्रेक होल्डिंग क्षमता और ship का मोमेंटम कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिन्हें crew को नियंत्रण में करना होता है ताकि Anchor अच्छे से डाला जा सके और उसके बाद केबल को पीछे बढ़ने के लिए सही से बिछाया जा सके। इन दोनों ही तरीकों में से किसी का भी चयन करने से पहले ये ज़रूर देख लेना चाहिए कि लैशिंग खुली हुई हो और चेन स्टॉपर Anchor चेन से निकला हुआ हो। चेन स्टॉपर के लिए एक लॉकिंग अरेंजमेंट भी होता है जो चेन और Anchor को गलती से स्लिप होने से रोकता है। एक Anchor ship को कैसे थाम कर रखता है? हम में से कई लोग जिन्होंने कभी किसी ship पर काम नहीं किया है, वो यही मानते हैं कि सिर्फ Anchor ही है जो ship को रोके रखता है, जबकि असल में एक Anchor चेन भी ship को रोकने में Anchor जितनी ही ज़रूरी है। Anchoring के दौरान ship के लहरों की दिशा के साथ ही बढ़ाना चाहिए और आप ये देख भी सकते होंगे कि Anchor स्टेशन पर खड़े सभी जहाज लहरों की दिशा की तरफ ही फेस करते हैं। ऐसा करने से चेन को फैलने में मदद मिलती है और इससे चेन को एक हॉरिजॉन्टल पुल मिलता है जो Anchor को वो ताकत प्रदान करती है जिससे वो अपने शोल्डर से समुद्र तट को पकड़ पाए और अपने फ्लूक्स को नीचे की ओर धंसा पाए। जब Anchor को छोड़ा जाता है तब Anchor और उसकी चेन सीधे नीचे की ओर जाते हैं और जैसे कि Anchor के सिरे को शैंक के दोनों तरफ जाने के लिए पिवट किया जाता है, Anchor हॉरिजॉन्टली मूव करता है और अपने फ्लूक्स को सतह पर धंसा लेता है। Ship को पीछे की दिशा में मूव कराने से Anchor को अच्छे से धंसने में और ज़्यादा मदद मिलती है। Anchor और उसकी चेन द्वारा बनाए गए कर्व्ड शेप को कैटेनरी कहा जाता है, जो कि सतह पर पड़ी चेन और पानी में लटकती चेन से बनता है।
चेन के वजन से ship को रोके रखने लायक ताकत या होल्डिंग फोर्स मिलती है। सामान्य मौसम में कैटेनरी रेशियो का स्टैंडर्ड रेशियो वन इस टू फाइव माना जाता है। वहीं ये रेशियो हैवी वेदर में बढ़कर वन इस टू सेवन से लेकर वन इस टू एट तक हो जाता है। वॉक बैक मेथड से केबल का गुच्छा बन जाना या एक ही जगह पर इकट्ठा हो जाना रोका जा सकता है। वहीं लेट गो मेथड का इस्तेमाल करते वक्त ये ध्यान रखने की ज़रूरत है कि पूरी केबल को गिरने ना दिया जाए, जिसकी वजह से केबल एक ही जगह पर इकट्ठी होकर गुच्छा बन सकती है और अंत में केबल में कई सारे ट्विस्ट पैदा कर सकती है। Ship मास्टर को इस बात का ध्यान ज़रूर देना चाहिए कि ship को क्लियर समुद्री सतह वाली जगह पर ही Anchor किया जाए। ऐसा ना करने पर Anchor मलबे, पाइपलाइंस या चट्टानों में फंसकर चेन और विंडलस को भी खराब या तोड़ सकता है। Anchor को उठाना। Anchor को उठाने के लिए सबसे पहले फायर पंप शुरू की जाती है ताकि Anchor वॉश से पानी निकलता रहे। उसके बाद ये चेक करें कि केबल लॉकर में चेन ना हो। विंडलस में लगे डॉग क्लच को उठाने की पोजीशन में लॉक करें और विंडलस को स्टार्ट करें। इसके बाद ब्रेक्स को लूज करके विंडलस की मदद से Anchor को ऊपर खींचें। विंडलस मोटर पर आते लोड को चेक करते रहें क्योंकि एक फंसा हुआ Anchor मोटर पर काफ़ी ज़्यादा लोड डालेगा और उसका करंट बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। जैसे जैसे Anchor चेन ऊपर आती जाए, चेन में लगी अड़चने और ट्विस्ट को चेक करते रहें। क्रू के लिए विंडलस को मेंटेन करना और Anchor को ऑपरेट करने का सही तरीका जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी खराब मशीनरी पार्ट या चेन का टूटना एक बड़ी दुर्घटना का रूप ले सकता है, जिससे कि परमानेंट इंजरीज या फिर मौत भी हो सकती हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। अपने सुझाव और सवाल हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और हम जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब देंगे।